ये कुछ हमने बात की मिट्टी में हेल्पफुल जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनके बारे में, लेकिन आपकी मिट्टी में कुछ ऐसे फंगस या वायरसेस भी होते हैं जो आपके प्लांट में अलग अलग प्रकार की डिजीज़ देखते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा सफ़ेद रंग की धारी जाती है, वो लीफ माइनर कहते हैं, या आपके पत्ते जो है वायरस की वजह से सिकुड़ जाते हैं या मुड़ जाते हैं। तो ये सब बीमारी जो आपके हेल्दी प्लांट में मिट्टी से पहुंचती है, तो उनकी भी रोकथाम करनी बहुत ज़रूरी है। इसके लिए आप क्या करें, अपनी मिट्टी को जब पहली बार बनाए तो उसके अंदर में neem ki khali डालें। neem ki khali जो है आपकी एक नेचुरल फर्टिलाइज़र का काम करती है। इसमें नेचुरल रूप में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम तो होता ही है, लेकिन साथ में कुछ ऐसा एक कीटनाशक भी होता है जो आपके मिट्टी के अंदर में जो हार्मफुल वायरसेस हैं या फंगस है उनको किल करता है। तो इससे आपका जो प्लांट है इन बीमारियों से बचा रहता है। तो मिट्टी को तैयार करते वक्त उसमें neem ki khali डालना भी बहुत ज़रूरी है। और अगर आपके प्लांट पहले से लगे हुए हैं तो आप मिट्टी की सतह पर neem ki khali को डालें, जिससे कि उसका जो सतह है वो नीचे की तरफ इसके जाए और आपके पौधों में बीमारी फैलाने वाले फंगस और वायरसेस को कंट्रोल कर सके। तो ये थे कुछ टिप्स आपकी मिट्टी को तैयार करने पे, जिसके ऊपर निर्भर करेगा आपके प्लांट की हेल्थ और आपके प्लांट की प्रोड्यूस, यानी कि कितनी पैदावार फल या फ्रूट की या फ्लावर्स की वो आपको देंगे। आइए अब हम बात करते हैं कि आपने प्लांट को लगा लिया मिट्टी को तैयार करने के बाद में, तो उसके बाद में आपको प्लांट की क्या केयर करनी है जिससे कि आपका जो प्लांट हेल्दी रहे और आपको अच्छी प्रोड्यूस देते रहे। तो इसमें बारी आती है कि आपको हर थोड़े दिन में प्लांट को न्यूट्रिशन देना पड़ता है। आपका प्लांट एक गमले में लगा हुआ है जो एक बंधा हुआ गमला है, इसके अंदर में जो आपने न्यूट्रिशन दिया वो पौधा इस्तेमाल कर लेता है, तो धीरे धीरे उस न्यूट्रिशन का लेवल कम होता है। तो आपको हर थोड़े दिन में उसमें न्यूट्रिशन को ऐड करना पड़ता है। ऐसा नहीं कि आपने एक बार न्यूट्रिशन दे दिया तो वो उस प्लांट की ज़िंदगी भर चलेगा। पिछले 2 से 3 सालों में हम लोग जो प्लांट की ये नीड है, हर समय समय पे इसको न्यूट्रिशन चाहिए होता है, उसके लिए यूज़ कर रहे हैं वर्मी कंपोस्ट और सीवीड एक्सट्रैक्ट की। हम लोग हर 15 दिन में सीवीड एक्सट्रैक्ट और वर्मी कंपोस्ट की टी बना के, जिसका वीडियो हमारे चैनल पर उपलब्ध है कि आप इसकी टी को कैसे बना सकते हैं, अपने पौधों में डालते हैं पानी के रूप में, और बीच बीच में इस टी का स्प्रे जो है इसके पत्तों पर भी करते हैं। तो ये जो टी है ये हमारे पौधों की जो न्यूट्रिशन नीड है, चाहे वो नाइट्रोजन हो, फास्फोरस हो या पोटेशियम हो, उसको तो पूरा करता ही है। तो छोटी मात्रा में इसको चीज़ें चाहिए होती है, जैसे कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, जिंक हो गया, सल्फर हो गया, उन सब चीज़ों को भी पूरा करता है। और जब पौधों की सारी चीज़ें पूरी होती हैं तो उसका असर ये होता है कि पौधा पूरी तरफ से पनपता है, काफ़ी हेल्दी होता है और उसमें फल और जो फूल हैं वो काफ़ी अच्छी मात्रा में लगते हैं और आपको जो है अच्छी पैदावार मिलती है। तो ये थी जानकारी प्लांट को गमले में लगाने के बाद उसकी जो न्यूट्रिशन की समय समय की नीड है उसको कैसे पूरा करें। आइए अब बात करते हैं कि आप इसमें कुछ प्रिवेंटिव केयर भी हमें करनी पड़ती है प्लांट्स की। तो उसके लिए हम लोग नीम ऑयल का प्रयोग करते हैं। हम लोग नीम ऑयल को प्रॉपर वे में डिल्यूट करने के बाद में इसका हर जो एक हफ्ते में या 2 हफ्ते में इसका स्प्रे करते हैं पत्तों पे, जिससे कि जो कुछ इंसेक्ट्स वगैरह इस पर लग सकते हैं या कुछ ऐसी बीमारी जो मिट्टी से आ सकती है उससे उसका बचाव हो सके। ये नहीं कि बीमारी आने के बाद हम उसका इलाज करें, हम पहले से ही उसको स्प्रे करते हैं डाइल्यूट फॉर्म में, जिससे कि वो बीमारी उसको शुरू में लग ही ना सके। और वैसे भी अगर आपका जो प्लांट है बाकी सब चीज़ों की वजह से हेल्दी है तो उसमें बीमारी लगने की संभावना कम रहती है। टचवुड हमारे प्लांट में पिछले 2 साल से इस तरह की बीमारियां नहीं लग रही हैं। जब हमने किचन गार्डन शुरू किया तो हमें काफ़ी समस्या थी, लेकिन जैसे हमने प्लांट की हेल्थ पे काम करना चालू किया तो ये बीमारियाँ, ये जो कीड़े जो लगते थे, ये सब चीज़ें जो है ऑटोमेटिक अपने आप दूर हो गई। तो हमें बहुत ज़्यादा प्रिवेंटिव केयर भी नहीं करनी पड़ती है। तो ये थी कुछ जानकारी शॉर्ट में कि आप अपने पौधों की कैसे केयर करेंगे जिससे कि आप उससे ज़्यादा पैदावार ले सकें। हमारे कुछ व्यूअर्स की ये शिकायत रहती है कि मैं काफ़ी तेज़ बोलता हूँ जिससे कि उनको समझने में मुश्किल होती है। तो मेरी मुश्किल ये है कि मैं भी जो भी सब्जेक्ट डील करता हूँ तो उसमें इतना कुछ बताने के लिए होता है, इतना कुछ आप लोगों से शेयर करने के लिए होता है कि अगर मैं धीरे धीरे बोलूँ तो मुझे लगता है कि मेरा जो वीडियो 8 मिनट का है वो 8 की जगह 30 मिनट का बन जाएगा। फिर आप लोग उस वीडियो को देखना पसंद नहीं करेंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो गया। तो मेरा ये सजेशन है, जिन लोगों को मेरी स्पीड की वजह से मेरा वीडियो समझने में मुश्किल होती है तो यूट्यूब में एक फीचर है ऑफलाइन मोड, उसमें आप लोग अपना जो वीडियो है देखने के बजाय ऑफलाइन मोड में डाउनलोड कर लें। ये फीचर जो आपके फ़ोन की ऐप में उपलब्ध होता है, तो आप ऑफलाइन मोड पे ये वीडियो डाउनलोड कर लें और फिर उसको अपने धीरे धीरे अपनी स्पीड के हिसाब से आप उसको देखें। जो चीज़ आपको समझ नहीं आती है, आपसे मिस हो जाती है, तो आप वीडियो को रिवाइंड करके उस चीज़ को आप दोबारा देख सकते हैं। आप लोगों में से बहुत लोग हमारी साइट पे विजिट कर चुके हैं और वहाँ से अपनी ज़रूरत का सामान भी ले रहे हैं। जिन लोगों ने हमारी साइट पे अभी तक विजिट नहीं किया वो एक बार विजिट करके देखें। वहाँ पे काफ़ी अच्छे ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर काफ़ी अच्छे दाम पे हम लोगों ने डिस्प्ले में लगाए हुए हैं और कुछ अच्छे ग्लव्स या सीड्स वगैरह भी डिस्प्ले पे हैं। तो आप अपनी ज़रूरत का सामान वहाँ से खरीद के आप हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। इस वीडियो में आज इतना ही। मैं गौतम शशि के साथ आप लोगों से विदा लेता हूँ। नमस्कार।